कोई भी काम करना है, हम ये भ्रम में हैं कि सरकार सब कुछ कर लेगी। ये पिछली शताब्दी की सोच है दोस्तों। सरकार ही सब कुछ कर लेगी, इस सोच में से हमें बाहर आना चाहिए। समाज की शक्ति बहुत बड़ी होती है। आप सरकार को कहो कि तुम रसोई घर चलाओ, हमें मध्यान्ह भोजन करना हो तो आंखों से पानी निकल जाता है। लेकिन हमारे सरदार भाई बहन लंगर चलाते हैं, लाखों लोग खाते हैं, कभी थकान महसूस नहीं होती, हो रहा है। समाज की एक शक्ति होती है। इस समाज की शक्ति को हम जोड़ते हैं क्या? जिन जिन ब्लॉक में या जिले में लीडरशिप की समाज को जोड़ने की ताकत है, मेरा अनुभव है वहां परिणाम जल्दी मिलता है। ये स्वच्छता का अभियान आज सफलता की दिशा में उसने अपनी एक जगह बना ली है। क्या कारण है? क्या ये मोदी के कारण हो रहा है क्या? क्या ये पांच पचास लोग झाड़ू लगाते उसके कारण हो रहा है क्या? जी नहीं। समाज में एक वातावरण बना है कि अब गंदगी नहीं करेंगे, और जब समाज तय करता है ना गंदगी नहीं करूंगा, तो फिर स्वच्छता करने की जरूरत ही नहीं पड़ती दोस्तों। जन भागीदारी ये बहुत अनिवार्य है। और सर, हमारे यहां लीडरशिप की एक बड़ी विकृत व्याख्या हो गई है कि जो लंबा कुर्ता पैजामा पहन करके खादी के कपड़े पहनकर आ जाए वही लीडर होता है। जीवन के हर क्षेत्र में लीडरशिप होती है। शिक्षा के क्षेत्र में लीडर चाहिए, एग्रीकल्चर सेक्टर में लीडर चाहिए, और वो पॉलिटिकल लीडरों की जरूरत नहीं है जी। हमारे अफसर भी लीडर होते हैं, वे भी मोटिवेट करते हैं। हम ब्लॉक लेवल पर लीडरशिप कैसे बनाए, और ये जो संकल्प सप्ताह है ना, उसमें एक एक ग्रुप बैठने वाले हैं, उसका एक मकसद है टीम स्पिरिट। टीम स्पिरिट बनेगा तो लीडरशिप आएगी, टीम स्पिरिट बनेगा तो जन भागीदारी के नए नए आइडियाज आएंगे। आपने देखा होगा कि कभी कोई नेचुरल कैलेमिटी आती है, क्या सरकारी संसाधन उस नेचुरल कैलेमिटी को हैंडल कर सकते हैं क्या? देखते ही देखते इतनी बड़ी मात्रा में लोग जुड़ जाते हैं कि देखते ही देखते समस्याओं का समाधान करने लग जाते हैं, लोग करने लग जाते हैं। और उस समय हमें भी लगता है अरे वाह, समाज ने इतनी बड़ी मदद कर दी, मेरा काम हो गया। अफसर को भी लगता है यार अच्छा हो गया, इन लोगों ने मदद की, मेरा काम हो गया।
जो भी ग्रास रूट लेवल पे काम करते हैं उनको पता है कि इस प्रकार की जो समाज की शक्ति है उसको पहचानना, समाज की शक्ति को जोड़ना। हमारे स्कूल कॉलेज अच्छे चले, अगर परिवार के लोग जुड़ते हैं, गार्डियंस जुड़ते हैं, पेरेंट्स आते हैं, आप देखिए वो स्कूल कभी पीछे नहीं रहेगा। और इसके तरीके ढूंढने चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं कि भाई गांव का जन्मदिवस मनाइए। आपके यहाँ रेलवे स्टेशन है तो रेलवे स्टेशन का जन्मदिन ढूंढिए, रिकॉर्ड में मिल जाएगा, उसका जन्मदिन मनाइए। आपके यहाँ स्कूल 80 साल पुरानी होगी, 90 साल पुरानी होगी, 100 साल पुरानी होगी, उस स्कूल की जन्म तारीख निकालिए और उस स्कूल में पढ़ करके गए हुए जितने जिंदा लोग उनको एक बार इकट्ठा कीजिए। जन भागीदारी के तरीके होते हैं। जन भागीदारी का मतलब ये नहीं कि तुम डोनेशन दे दो। अब जैसे कुपोषण है, आंगनवाड़ी में कुपोषण की समस्या अगर मुक्त करनी है तो क्या बजट से होगी? वो एक तरीका है। लेकिन अगर मैं कहूं कि भाई मेरे गांव के अंदर एक तिथि भोजन का कार्यक्रम करूंगा, उस तिथि भोजन के कार्यक्रम में किसी की जन्म जयंती है, किसी के माता पिता की मृत्यु तिथि है, किसी की लग्न तिथि है, तो मैं उनको कहूं देखिए अपने गांव में ये आंगनवाड़ी है, 100 बच्चे हैं, आपका जन्मदिन है, अगर आप घर में कुछ अच्छा खाना खाने वाले हो, करने वाले हो, ऐसा करो इन 100 बच्चों के लिए आपके जन्मदिन के निमित्त आप एक फल लेके आइए, सब बच्चों को एक एक केला दे दीजिए, उसका जन्मदिन मन जाएगा। और कहना है खुद आना है और खुद उन बच्चों को देना है, तो सामाजिक न्याय भी होता है। समाज में जो दूरी होती है वो भी हट जाती है। और आपको साल में गांव में 80-100 परिवार जरूर मिल जाएंगे जो स्कूल में आकर के, आंगनवाड़ी में आकर के उन बच्चों को बढ़िया चीज खिलाएंगे। सीजनल जो चीज होगी, मान लीजिए खजूर आ गई, वो कहेगा कि चलो भाई आज मैं दो दो पीस लेकर के जाता हूं, इन 100 बच्चे हैं जरा खिला के आता हूं। जन भागीदारी है। सरकार का बजट बता बचाने का काम नहीं है, जन भागीदारी की ताकत है। मैं जब गुजरात में था, मैंने एक तिथि भोजन का अभियान चलाया था और सारे धार्मिक कथाकार वगैरह भी अपने भाषणों में लोगों को आह्वान करते थे। करीब करीब 80 दिन, उस समय की मैं बात करता हूं, अभी तो मुझे पता नहीं है, साल भर में 80 दिन ऐसे निकलते थे कि किसी न किसी परिवार का अच्छा अवसर वो स्कूल के बच्चों के साथ आकर के मनाते थे और बच्चों को बढ़िया खिलाते थे। कुपोषण के खिलाफ लड़ाई भी होती थी और ये खाना खिलाने का टेंशन जो टीचर को रहता है वो भी मुक्ति हो गई थी। मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि समस्याओं के समाधान में जन भागीदारी का सामर्थ्य बहुत बड़ा होता है।